मिस्व अलाह रह्मार रहीम दोस्तों ट्विट्टल क्या है तोस्तों क्या है तोवर्टी नाइन ए एक मंजिस्ट्रेट को और टू सिक्स्टि फाइव के सी आर पिसी एक सेशन जजज को बाइख त्यार करती है कि वो किसी मुल्जम को एक क्रिमिनल ट्राइल के किसी भी मरखने पर प्रासिक्यूटर को सुनने के बाद कम्प्लेनेंट को सुनने के बाद और मुल्जम को सुनने के बाद बरी कर सकती है और टू फॉर्टी नाइन एज़ पीसी टू सिक्स्टी फाइव के सियार पीसी बिल्कुल सेम एज इज़ इस सेक्शन फाइव सिक्स्टी वन एसी अर पीसी तमाम पार्स जो है अक्विटल की और क्वेश्मेंट अफ एफ आई आर की एक हाई कोट को इंपावर कर रही है और एक हाई कोट को इंहेरंट पावर दे रही है इंहेरंट पावर एक्विटल का मैंनी है किसी शक्स को एक जुरम से बरी कर देना एक जुरम के अंदर जो मलजम है उसको मासूम करा दे देना किसी जच का ये फैसला के मलजम जो है वो किसी इल्जाम या किसी जुरम से बरी है मासूम है और वो कच्ची सुरत जब गिल्टी नहीं है तो वो कन्विक्ट नहीं हो सकता है टू फॉर्टी नाइन एट सी एर पीसी एक मजिस्ट्रेट की पावर है कि वो मलजम को ट्राइल के किसी भी स्टेज पर बरी कर सकता है जब वो समझे के चार्च जो है इल्जाम जो है वो बेबनियाद है और मलजम को मुजरम टहराने में किसी किसम का कोई इमकान वाकी नहीं है सफ़ाए मिसल पर कोई ऐसी शहादत मुजूद नहीं है कि मुजरम मुजरम बन सके सेम एज इट इस टू सिक्स्टी फाइव के सी आर्टी सी एक सेशन जजज को इमपावर करती है कि वो अक्यूज को जब देखे कि किसी किसम का कोई ऐसा ऐसी पॉसिबिलिटीज नहीं है कोई ऐसी इमकानात नहीं है कि उसको कन्विक्ट किया जा सके उसको मुल्जम ठेहराया जा सके तो अंदर सेक्शन टू सिक्स्टी फाइव के सी आर्टी सेशन जज जज जो है वो किसी भी मुल्जम को ट्राइल के किसी भी स्टेज पर बरी कर सकता है बन्यादी तोर पर अक्विटल का मकसद ये है कि जब कानून ये देखे कि मुल्जम को मुश्रम ठेहराने की कोई इमकानी सूरत नहीं है किती सूरत उसको उस जुरम में कन्विक्ट नहीं किया जा सकता है और जो उस पे इल्जम लगाय जा रहा है वो बेबनियाद थाबत हो रहा है तो ट्राइल की कन्फिविवन से बचने के लिए और अदालत का कीमती वक्त जाया करने से जाया होने से बचाओन के लिए ऐसे मुझम को अक्विट करना मनासर पे और सेक्शन 249A CRPC और सेक्शन 265K CRPC एक मजिस्ट्रेट को और एक सेक्शन जजज को इंपावर कर रही है कि वो मुल्जम को किसी भी स्टेज पर बरी कर सकते हैं जिस तरह से एक मजस्ट्रेट अंडर सेक्शन 249A और एक सेशन जजज अंडर सेक्शन 265K मुल्जम को बरी कर सकता है सेम एज इस सेक्शन 561A CRPC हाई कोट को इंपावर करता है कि वो मुल्जम को अक्विट कर सकता है FIR को क्वेश्मेंट करते हुए हाई कोट के पास अंडर सेक्शन 561A CRPC जो पार है वो यह है कि तो गिव इफेक्ट तो एनी आर्डर अंडर सी आर्डर सी आर्डर सी आर्डर सी एटी नाइटी एट किसी भी आर्डर को किसी भी हुक्म को जो जापता ए फुजदारी के मताब़ दिया गया है उसको मुसर करने के लिए 561A CRPC का सहारा हाई कोट ले सकती है तूसरा मक्साथ 561A CRPC का यह है कि किसी ट्राइल कोट की जो अब यूज ओफ प्रॉसिस है प्रॉसिस का मिस्यूज है उस से बचा जाए उस से लोगों को बचा जाए तीसरा जो मक्सद है 561A CRPC का वो यह है कि इनसाफ के तकाज़ों को बरकरार रखने के लिए सेविंग दा अनहरन पावर उफ हाई कोट जो है वो इस्तमाल की जाती है और अदालत अगर किसी भी मरखने पर इस बात इस अमर को सामने रखते हुए कि प्रासेक्यूटर मुल्जम और कंप्लेनेट्स इन तीनों को सोना जाए या जो केस की वजुहात है सफ़ाए मिसल पर कुछ ऐसी वजुहात आ जाए कि मुल्जम के ओपर ये जुर्म थापत नहीं होता सफ़ाए मिसल पर कोई ऐसा इनक्रीमिनेटिंग मेटरियल मुजूद नहीं है कि किसी किसम की प्राबबिलिटी ओफ कन्विक्शन हो किसी किसम का एस चार्ज इतना मजबूत ना हो कि उसकी वज़ा से मुल्जम जो है वो कन्विक्शन हो सके तो अदालत मुल्जम को रहा करने का हुप्म जारी कर सकती है ये बात इंटर्पेट हुई है और इसकी एक प्रिंसिपल्स जो है इस्टेबलिश हुए और इसको डिसकस किया गया है 2011 S.C.M.R. पेज़ फाइव जिरो एट में सक्षन 249A C.R.P.C. और सक्षन 265K C.R.P.C. के तहत बरी होने के लिए एप्लिकेशन किसी भी स्टेज पर दी जा सकती है और अधालत अपने एक्तियार को एक क्रिमिनल ट्राइल के किसी भी स्टेज पर इस्तामाल कर सकती है 2014 PCRLJP A24 केसला है इसमें ये डिस्कस किया गया था कि अक्विटल बन्यादी तोर पर मुल्जमान को जूटे मकदमों से बचाने के लिए और अधालतों को अपने कीमती वक्त को बचाने के लिए इस्तवाल में आना चाहिए जो पास जो अंडर सेक्शन 249 A.C.R.P.C. एक मजिस्ट्रेट को और अंडर 265 K.C.R.P.C. एक सेशन जज़ज को दी जा रही है अप्लिकेशन जो मुल्जम देना चाहे 265 K या 249 A.C.R.P.C. के ताहिए तो वो किसी भी वक्त किसी भी स्टेश पर दे सकता है ये बात इंटर्प्रेट हुई है 2004 A.C.M.R.P.C. है 805 में मकस्द बन्यादी तोर पर अक्विटल के ये है कि मुल्जम जब ये देखे कि उसको फामखा में जलील उखार किया जा रहा है मकद्म बादी में लगाया जा रहा है सफाइमिसल के ओपर कोई इंक्रिमिनेटिंग मेटिरियल उसके खिलाफ नहीं है कोई शवाहद उसके खिलाफ नहीं है रिकार्ट के ओपर कोई ऐसा मुवाद मजूद नहीं है जो उसको इंक्रिमिनेट कर सके तो मुल्जम को ये मोका फरहम किया जाता है कि वो अपनी रिखाई को मुमकिन बना सके और यही अक्विटल का मक्सद है यह बात इंतर्प्रेट हुई है 2005 वाइल लार पेश है 2000 जब भी अक्विटल का अडर होगा 249 ने में या 265 केस यार पीसी होगा तो इस हुकम के खिलाफ अपील होगी और अक्विटल अपील जो है पाकिस्तान के अंदर सुप्रीम कोर्ट अफ पाकिस्तान ने एक प्रिंसिपल इस्टेबलिश किया हुआ है वो है शोव सुआरप केस का यह केस रिपोर्ट हुआ है आल इंडिया रिपोर्ट्स 1934 PC पेज है 227 में और यह प्रिंसिपल सुप्रीम कोर्ट अफ पाकिस्तान ने अप्रूफ किया था और यह केस रिपोर्ट हुआ था PLD 1989 सुप्रीम कोर्ट पेज है 293 में इसमें यह वाज़ किया गया था के एक ट्राइल कोट को सफ़ाई मिसल पर तमाम मैट्रियल को मंदे लिज़र रखना चाहिए और अगर ट्राइल कोट यह समझती है कि कोई इंक्रिमिनेटिंग मैट्रियल नहीं है चार्ज ट्राउंड ऐसे परबाविलिटी ऑफ कन्विक्शन नहीं है तो उसको अक्विट कर देना चाहिए हमेशा अक्विटर्ण से पहन दे एक ट्राइल कोट को क्रेडिबिलिटी ऑफ विट्नेसिस को मदे नज़र रखना चाहिए कि जो विट्नेसिस हैं क्या वो क्रेडिबल है जो एविटन्स मजूद है क्या वो क्रेडिबल है डिमीजिबल है और इसी केसला में ये प्रिंसिबल भी इस्टेबलिश किया गया कि बेनिफिट आफ डौट हमेशा अक्यूज को मिलना चाहिए और हर स्टेश पर मिलना चाहिए जहां भी थोड़ा सा शुबार, थोड़ा सा शक आ किया है उस शक मिलना पर अक्विट किया जाना आफ वो अक्विटल तू फोर्टी नाइने में आए, तू सिक्टि फाइफ MARK में आए या ट्राइल की कन्क्रूजन पर आ जाए वो अक्विटल जो है उस मुल्जम का हक है और वो एक ग्रेस के तोर पर नहीं मांगेगा बलके एक हक के तोर पर वो मांग सकता है उसके बाद सेम एज इस इस अक्विटल के जो प्रिंसिपल्स है वो वाज़ किये गए है NLR 2005 सुप्रीम कोर्ट पेज़ है 607 में और अगर एक मुल्दम अपस्कॉंडर हो जाता है और इस्तिहारी मुल्दम बाद में गिरफ़तार हो जाता है ट्राइल अगास होता है आते ही वो टू सिक्स्टी फाइव के तू फॉर्टी नाई ए का सारा लेता है पाइव सिक्स्टी वान एसी यार पीसी का सारा लेता है तो कानून कहता है कैसे मुल्दम को अक्विटर की रायत नहीं दी जा सकती कोई फेवर नहीं दी जा सकती यह बाद इंदर प्रेट हुई है उनीस सो नवे पीसी आर एल जेपेज है वान जिरो फोर टू में एक बड़ी टेक्निकल सी बात है के अक्विटर की एप्लिकेशन जो है वा तू फोर्टी नाई ने में है या तू सिक्टी फाइव के में है इसके पैंडिंग होने के बावजूद मकदमे की कारवाई जारी रखी जा सकती है अगर एप्लिकेशन दी है तो यह नहीं होगा कि मकदमे की कारवाई रोकी जाए बलकिके कारवाई चलती रहे यह बात इंटिप्ट हुई है 2004 S.E.M.R. पेच है 1805 पे और अगर प्रास्टिक्यूशन के गवाहान आकुलर विटनस होँ डारेक्ट विटनस होँ और वो मनहरफ हो जाए अगर विटनसेज़ अगर मनहरफ हो जाए तो मुल्जम को 249 A 265 K C.R.P.C. का फेवर नहीं दी जाएगी इस बात की पली के उपर वो बरी नहीं हो सकेगा यह प्रास्टिकूशन के विटनसेज़ हैं वो मनहरफ हो गए हैं उसको बरी कर दिया जाए ऐसी एप्लिकेशन खारच की जाएगी यह बात इंतर्पेट हुई है 1998 C.R.L.J. पेश है 236 में जब भी ट्राइल के किसी मर्खले पे मुल्जम की तरफ से अक्विटल की एप्लिकेशन आती है तो प्रासिक्यूशन को नोटस दिये बगएर प्रासिक्यूटर को सुना जाए कंप्लेनेंट को सुना जाए और अक्यूस की बात सुने जाए और अगर प्रासिक्यूशन को नोटस दिये बगएर जजज साब अपने तोर पर अक्विट कर देते हैं तो ऐसी एक्विटल कानून की नजर में गहर कानूनी मतस्वर होगी यह बात उन्टर पेठोरी है 1998 S.E.MR पेज है 1840 और 2014 PCRLJ पेज है 861 याद रखिएगा के ट्राइल की किसी भी स्टेज पर अक्विटल एप्लिकेशन मूव की जा सकती है दौराने तफ्तीश अगर 249 A या 265 के जाते ही अप्लाई कर देंगे या 561 A.C.R.P.C. दौराने तफ्तीश ही इस्तमाल में ले आएं तो ऐसी अक्विटल नहीं हो सकती है यह बात इंटर पेठोई है 2005 PCRLJ पेज है 252 में बात अरसल यह है कि अप्सिडिक्सिट अफ पॉलीस इस नाट बैंडिंग उन दा कोट पॉलीस किसी मुल्सम को गुनागार या बेगुना करे खानून कहता है कि अदालत को उससे कोई सरुकार नहीं है और इस पॉली के उपर कि पॉलीस ने मुल्सम को बेगुना कर दिया है अब अन्डर सक्षिन 249A या 265 केस या पीसी उसको बरी कर दिया जाए तो ऐसी अक्विटल नहीं कि जाएगी यह वाद इन तो पैठ हुई है 2016 PCRLJ पेच है 883 में एक बड़ी टेकनिकल सी बात है कि अगर ट्राइल में शहाद्टें खत्प हो गए जिरा मकमल हो गए फाइनल आर्गुमेंट्स पे आ गया है अब केस आहरी स्टेज के उपर ट्राइल खत्म होने के करीब है अगर अक्विट होना है तो ट्राइल के एंपे वैसे ही अक्विटल आ जाएगा ट्राइल की आहरी स्टेज पर अक्विटल एप्लिकेशन जो है वो मेंटेनेबल नहीं होगी ये बात इंटर्पेट हुई है 2005 SCMR पेश है 1544 में हमेशा याद रिखेगा कि एक मंज स्ट्रेट के पास जो 249 ACRPC की पार है एक सेशन जच के पास 265 KCRPC की जो पार है और एक हाई कोट के पास सेविंग अफ ते हिनहेरंट पावर अफ ते हाई कोट अंडर सेक्शन 561 ACRPC जो पार है ये तीनों पार्स को एक्स्टेंसिव हैं एक दूसरे से मिलती जुलती है इनका दारा इक्तियार तक्रीबर तक्रीबर सेम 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 चलता है ये बात इंडर्प्रेट हुई है 2012 PCRL जेपेश है वन सेवन फाइव सिक्स में और अगर मुझम इस पनियाद पर 265K या 249A या हाई कोर्ट पर 561A CRPC अक्विटल अप्लिकेशन देता है कि चलान जो है बरवकत जमा नहीं करवाया गया मुकर्रा मदद गुजर चुकी है चलान जमा करवाने की तो उस बिना पर उसको बरी कर दिये गया तो ऐसी बरियत नहीं हो सकेगी यह वाद इंटर्प्रेट हुई है तू था उजलबाने मेल्डी पेश है डवर्ट यह फूर में बाद अकट एक मुल्जम यपली लेता है तो इस तगासा कि जो गौहान है वो पेश नहीं को रहे या गौहान के पेश अदालत करने में ताखीर आ रही है तो उसको टू फूर्टी नाइन या टू सिक्टी फाइव के तहट एक्विट कर दिया जाए या उससे फ़ियार को खतम कर दिया जाए तो ऐसी कोई रायत इस स्टेज के उपर इस मिना के उपर मुजब को नहीं मिल सकती ये बात इंटिप्ट हुई है 2013 वायलार पेश है 2103 में अब बात अरसल ये है अगर मुजब को मुजब को मुजब को मुजब का इक्वाल जुर्म की वज़ा से मनवस किया गया है मुजब का एक्स्ट्रा जुडेशल कंफेशन की बिना पर मनवस कर किया गया है किसी मुजब को तो ऐसा मुजब जो है वो इस मना के उपर के जुआइंट एक्स्ट्रा जुडेशल कंफेशन जो है वो वैल्यूवेबल नहीं है अड्मीजिबल नहीं होगा इस मना के उपर उसको बरी किया जा सकता है ये बात इंटर्पेट हुई है 2012 CRNJ 258 में अब बात दरसल ये है के गवाहान के मनहरफ होने के साथ साथ अगर मदई भी मनहरफ हो जाए मदई अपना बियान बदल जाए जब मदई ही बदल गया तो फिर जुरम किस चीज़ का आप ये बात इंटर्पेट हुई है की बात करते हैं ट्राइल की किसी भी स्टेज पर अक्विटल अप्लिकेशन तायर की जा सकती है इसकी इंटर्पेटेशन हुई है पी एल डी नाइटी नाइटी सेवन सुप्रीम कोर्ट पेज है टू सेवन फाइफ में जब बारहा दफा कई दफा बास का दस दफा पंदरान दफा बीस दफा कई दफा प्रोसिक्यूशन के गवाहान के पेश करने के लिए मुआक्विए दिये जाए और वो गवाहान पेश ना करे देन अक्विटल अप्लिकेशन मन्जूर कर लेनी चाहिए क्योंके गवाहान तो आ ही नहीं रहे अदालत का कीम्ती वक्त जाया हो रहा है और मुद्जम खाम खाम में पसा हुआ है जबकि कोई ऐसी प्राबाबिलिटी ऑफ कन्विक्शन पिछे रही नहीं जाती जब गवाहान ही मजूद नहीं है ये बात इंतर्पेट हुई है नाइटी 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 फॉर पी सी आरल जे पेच है टू फॉर नाइटी में जहां तक गवाहान के तालग है प्रोस्टिकूशन के अगर वो कस्तर अदालत में हाजर नहीं होना चाहते बारहा तफ़ामों के दिये गए है अदालत में आ ही नहीं रहे तो उनका हक के शहादत कलोज करके मुल्सम को अक्विट किया जा सकता है यह बाद इंदुप्रिट प्यूई है 2009 पी सी आरल जे पेच है 1275 में अक्विटल जो है अगर यह साथ हो जाती है बाद किसी किसम का कोई इंक्रिमिनेटिंग मैटरियल कोई इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस सफाय में सब्सक्राइब नहीं है तो क्विटल जो है एक राइट होगा और मुल्जम जो है वो उस राइट को क्लेम कर सकता है यह बात इंटर्पेट हुई है NLR 2005 SD पेज है 507 में जब एक बन्दा अक्विट हो जाता है तो कानून कहता है कि इसको डबल प्रेजप्शन ओफ इनोसेंस वास होगा और यह दोरा मुसूल में यह बात इंटर्पेट भी हुई है टू थावूट एट पीसी आरंजे पेश है 1460 में और कभी भी अक्विटल के खिलाफ अपील में हाईर पूर्ट उस वकद तक खायल नहीं होंगी यह उस आर्डर के खिलाफ कोई हुकम सादर नहीं करेंगी जब तक के अक्विटल का जो आर्डर है उसमें यह बात सामने आजाए कि यह आर्टिफिशल स्पिकुलेटिव नेचर का है अदालत ने इनसाफ के तकाज़ों को मद नज़र नहीं रखा है देन उस अक्विटल अपील पर कोई रिवर्स आडर किया जा सकता है यह बात इंटर्पेट हुई है 2005 CRL JPEG 480 में अब बात करते हैं जब पी चार्च ग्राउंड लेस हो और अक्यूज की कन्विक्शन की कोई प्राबिलिटी ही ना हो प्राबिलिटी ना हो तो कानून कहता है बौराई को उसकी जड़ से ही खतम कर दें हता कि उस पे चार्ज फ्रेम भी ना करें और प्रास्टिक्शन की जो प्रोसीडिंग्स हैं ट्राईल की उसको ड्राब कर देना चाहिए ये बात इंट्रिप्ट हुई है 2009 वायलार पेश है 169 में और 2009 वायलार पेश है 1370 में तो दोस्तों ये क्विटल इन क्रिमिनल ट्राईल के हवाले से कुछ गप शप्प थी मैंने सोचा अपने दोस्तों से शेयर करने चाहिए अगर कुछ समझ लगे तो तो देट्स कुट ना लगे अन फ्रेंड करें बला करें थैंक यू अला आप्र